हेलो गाइज, आपका हमारे YouTube channel technical Sweta में स्वागत है। Guys aaj ke is video me ham google pay me fingerprint lock lagana सीखेंगे। Guys agar aap janna chahte hain ki google pay me fingerprint kaise lagaye ya phir google pay me fingerprint lock kaise lagaye to aaj ka ye video aapke liye kafi helpful hoga. To guys google pay me fingerprint lock lagane ke liye sabse pehle aapko Google Pay ka application ko open kar lena hai. तो Guys जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे ही यहाँ पर हम Google Pay के एप्लीकेशन को ओपन किए, यहाँ पर मेरा पहले कोई भी फिंगरप्रिंट लॉक नहीं है। तो Guys अगर आप फिंगरप्रिंट लॉक लगाना चाहते हैं तो Guys यहाँ पर आपको Google Pay के एप्लीकेशन में कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलेगा जिस ऑप्शन के थ्रू आप फिंगरप्रिंट लॉक लगा सकते हैं। लेकिन Guys फिर भी आप बिना किसी एप्लीकेशन की मदद से अपने फ़ोन से ही Google Pay में फिंगरप्रिंट लॉक लगा सकते हैं। तो Guys fingerprint lock लगाने के लिए आप जो ये Google Pay का एप्लीकेशन को ओपन किए हैं, इससे आपको मिनिमाइज कर देना है और मिनिमाइज करने के बाद आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। तो Guys ये जो फ़ोन का सेटिंग्स होता है ये सभी फ़ोन में अलग-अलग होता है। यहाँ पर आपको सभी फ़ोन में ऑप्शन जो है यहाँ पर अलग-अलग देखने को मिलेगा। लेकिन Guys यहाँ पर आपको जो एक ऑप्शन है फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड, ये ऑप्शन जो है ये आपको सभी फ़ोन में लगभग देखने को मिलेंगे। तो Guys आपका जहाँ कहीं भी फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड का ऑप्शन है तो उससे आपको क्लिक कर लेना है। तो Guys यहाँ पर अब मेरा एक ऑप्शन है फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड, तो इससे हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपको और एक ऑप्शन मिलेगा फिंगरप्रिंट का। तो Guys यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट को टच कर लेना है। फिंगरप्रिंट को टच करने के बाद यहाँ पर आपका स्क्रीन पासवर्ड जो है वह डालने का ऑप्शन आएगा। आपका जो लॉक स्क्रीन का पासवर्ड है वह यहाँ पर आपको डाल लेना है। लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डालने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन है अनलॉक का और दूसरा ऑप्शन है प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन। तो Guys ये जो दो ऑप्शन है ये दोनों ऑप्शन को यहाँ पर आपको ऑन कर देना है। जैसे कि यहाँ पर अनलॉक का ऑप्शन है तो इससे हम यहाँ पर ऑन कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन का। तो Guys इसे भी आपको ऑन कर देना है। ये दोनों ऑप्शन को ऑन करने के बाद यहाँ पर आपका प्राइवेसी पासवर्ड डालने का ऑप्शन आएगा। तो Guys आपका जो प्राइवेसी पासवर्ड है वह यहाँ पर आपको डाल देना है। प्राइवेसी पासवर्ड डालने के बाद इससे आपको एक बार बैक कर लेना है और बैक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन का। तो Guys यहाँ पर आपको प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन में क्लिक कर लेना है। प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका फिंगरप्रिंट जो है वेरीफाई करने का ऑप्शन आता है। तो Guys यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट को वेरीफाई कर लेना है। फिंगरप्रिंट को वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप इंक्रिप्शन का। तो Guys यहाँ पर आपको ऐप इंक्रिप्शन को क्लिक कर लेना है। ऐप इंक्रिप्शन को क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको Google Pay को ढूंढ लेना है।
तो Guys यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक जी पे का ऑप्शन है, तो जहाँ कहीं भी आपका जी पे का ऑप्शन है इससे आपको ऑन कर देना है। जैसे आप इसे ऑन कर देते हैं तो आपका Google Pay Me Fingerprint lock जो है वह लग जाता है। तो Guys चलिए हम देख लेते हैं कि मेरा Google Pay में जो फिंगरप्रिंट लॉक है वह इनेबल हुआ है कि नहीं। इसके लिए इसे आपको मिनिमाइज कर देना है और मिनिमाइज करने के बाद आपको Google Pay का जो एप्लीकेशन है उससे ओपन कर लेना है। तो जैसे हम यहाँ पर Google Pay का एप्लीकेशन को ओपन किए तो Guys यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो Google Pay Me Fingerprint lock था वो इनेबल हो चुका है। तो Guys अब जब भी आप Google Pay के एप्लीकेशन को ओपन करेंगे यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट डालने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट भी डाल सकते हैं या फिर अगर आपको पासवर्ड डालना है तो यहाँ पर नीचे आपका यूज पासवर्ड का भी एक ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आप पासवर्ड भी डाल सकते हैं। तो Guys इस तरह से आप बहुत ही आसानी से Google Pay Me Fingerprint lock लगा सकते हैं। तो Guys I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इस तरह के हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।